सब्सक्राइब नाव एंड प्रेस्ट बेल आइके नेवर मिसन अपडेट हलो गुड़ आफ्टनून दोस्तों स्वागत है आप सभी का महिंद्रास के ओफिशल यूट्यूब चैनल पे थोड़ी सी टेक्निकल इसू की वज़े से हम लोग थोड़ा सा लेट हो गए कोई बात हैं 500 प्लस कोईशन की हम लोग सीरी जास से लांच कर रहें 500 प्लस कोईशन टोटल 500 कोईशन होंगे जिसका पार्ट वन आज आप लोग देख रहे हैं तो येस गूड़ा सा टेक्निकल इसू कई बार टेक्निकल गिलिचेज हो जाते तो उसकी वज़े से थोड़ी सी क्लास ल यह आपका सिंप्लिफिकेशन का कोईशन है तो जल्दी से इस इस कोईशन का लिखके दे दीजिए कि आंसर क्या आएगा यह वेरी गूड आफ्टर नून भाईया चुट्टी नहीं है आज चुट्टी है ये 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 कोई चुट्टी नहीं है चुट्टी खताम 10 मिनिट का ब्रेक था वो दस मिनिट का ब्रेक हो चुका है चलो कोई चुट्टी नहीं है कोई भी चुट्टी आज नहीं है ध्यान रखो मैं आ चुका हूं यहां पर चलो कोईशन देखो और को देखके बताओ आंसर क्या आना चाहिए देखो 128 divided by 8 divided by 2 divided by 4 divided by 16 तो equal to question mark मतलब इसकी value कित सबको multiply में change करके reciprocal लिख लो ठीक है multiply लगाकर reciprocal बना दो 1 upon 8 1 upon 2 1 upon 4 और into 1 upon 16 16 से यह 8 times कटेगा 8 से 8 और 1 upon 8 बिलकुल correct answer आना चाहिए मतलब first वाले question का answer आपका आ चुका है इसका 1 by 8 मतलब option number a बिलकुल correct है यह option जितने लोगों का answer आ चुका है वो लोग बिलकुल सहीते तो च कोई बात नहीं लेट हो गए भईया technical glitches है कुछ चीज़े ऐसी होती है जो मेरे हाथ में नहीं होती न टेक्निकल टीम के हाथ में होती है भईया कुछ चीज़ों को कहीं ना कहीं ignore करना चाहिए चलो question start कर दिया है 1 by 8 पहले का answer है second question चलो इस second question का answer जल्दी से बताओ यह question यह answer आपका आना चाहिए चलो question बोला है 70 sticks each of unit length मतलब unit length का मतलब एक-एक length की मतलब एक-एक यूनिट उसकी लंबाई होगी और सत्तर इस्टिक दी हुई है उसको आपने क्या बनाया उससे एक right angle triangle right angle triangle मतलब समकौर्ण त्रिबोच का मतलब उसमें 90 degree का कोण और ना चाहिए तो यह आपने एक संपौर्ण त्रिबोच बनाया जिसमें 90 degree का कोण बनेगा ठीक है ना 90 degree का कोण बना आपने बना दिया question बोला है total 70 stick आपको यूज करनी है एक unit length की ठीक है without any breaking आपको area of triangle बनाना है तो सबसे पहले एक ची समझ लो कि इन तीनों का जोड कितना आना चाहिए 70 आना चाहिए अगर इन तीनों का जोड आपका 70 आना चाहिए समझ के चलना समझ के बिलकुल ध्यान से अगर इन तीनों का जोड 70 आना चाहिए तो हमेशा इसमें आपको क्या लगाना पड़ेगा triplet इसमें क्या लगा के चलना पड़ेगा triplet और एक बहुत शांदार triplet है ज और 29 जड़ा इनको जोड़के देखो 20 और 29 और 29 जोड़ा तो 70 मतलब राइट एंगल ट्राइंगल की जो साइड है वो क्या होंगे 20 21 तो 20 यहां पे आ गया उस सबसे बड़ी जो साइड होती है वो हाइपोटेनियस मतलब 29 यहां गया आपको निकालना एरिया ओफ ट्राइंग बी करेक्ट है जितने लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी था वो लोग बिल्कुल करेक्ट सें 210 बिल्कुल सही है आदित्य चौरस यह मिस्टर अर्जुन गगन चहर संदिप्ता खजन सिंग वीरेंद प्रताप राहुल शुवम बिल्कुल करेक्ट आंसर है मतलब 210 ही बिल कई बार ऐसे कोईशन देखने को मिले है तो जल्दी से आंसर बताओ इसका क्या आना चाहिए बिल्कुल 210 बिल्कुल करेक्ट आंसर है शेयर करते जाओ लाइक करते जाओ शेयर कर दो लिंक को सब जागे फैलादों की सर आ चुके है धमागेदार 500 प्लस कोईशन की सीरीज ल जिसका एरिया छेत्रफल दिया हुए 616 सेंटीमीटर स्कूरर वेन इट इस फॉर्म बेंट इन दा फॉर्म अप सरकल अब एक लॉजिक आता है यहां से कि यहां पर टूडी है हमेशा दिया रखना टूडी में अगर किसी भी फिगर को समझो टूडी में किसी भी फिगर को तोड़ा जाएगा मरोड़ा जाएगा गलाया जाएगा तो हमेशा उसका पैरिमीटर होता है क्या होता है पैरिमीटर टूडी में किसी फिगर को मोड़ा जाएगा गलाया जाएगा या फिर मेल्ट करा जाएगा हमेशा क्या करा जाएगा उसका टूडी में पैरिमीटर होग इंटू 7 अपॉन 22 यह कटा 28 से तो आर की वेल्यू आपकी आगई कितनी 14 मतलब रेडियस आगई 14 बिल्कुल बचे 484 बिल्कुल करेक्ट आंसर है चलो रेडियस आपको 14 मिल चुकी है आप कॉशन है बोला उसको मेल्ट करा बेंट कर दिया किसमें स्क्वेर में तो पैरीमिटर स्क्वेर का और आपका जो सरकल है दोनों का इक्वल होना चाहिए तो सरकल का पैरीमिटर होता है टू पाई आर तो बताओ अगर क्लियर हो चुका है तो यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक है और यह इक्वल हो जाएगा फोर इंटू साइड के ठीक है ना तो टू इंटू ट्वेंटी टू बाइ सेविन और रेडियस आपको 14 दियो है सेविन टूजा और यहां पर फोर इंटू आता है मतलब option number d बिल्कुल correct है चार्सो चौरासी जितने लोगों का अंसर था वो लोग बिल्कुल सही है clear हुआ कि नहीं 484 बिल्कुल correct आंसर है आपका जितने लोग का अंसर 484 था वो लोग बिल्कुल सही हो चुके हैं बिल्कुल यूवराज बिल्कुल करेक्ट आंसर है शिवांगी कश्या 484 प्राची मिश्रा बिल्कुल 484 सही आंसर है तो हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले कोईशन की तरफ यहाँ पर आपसे पूछाए मीडियन, मोड और मीन कई बार में यह आपको बता चुका हूँ मीन, मोड, मीडियन कैसे निकालते हैं तो जल्दी से पेरिंग बता दो कि मीडियन, मोड, मीन इन तीनों की सीरीज यह होने चाहिए पहले मीडियन आएगा फिर मोड आएगा फिर मीन आएगा तो जल्दी बता द कि छलो समझते मीडियन पहले माद्रिखा कैसे करती है या तो पूरी सीरीज को जो आपको दिया हुआ है या तो आप उसको किस में कनवार्ट करो इंपर त्षा लगीं निपढ़ सबसे पहले सबसे च्छोटा है 5आ अफ यहीं के बाद 20 krijgen कितने बार आ रहा है एक दो तीन लह लग दिया छीक wiped ऊसके बाद 9 आ रहा है कितने बार 1 2 3 4 तो यह लग दिया 9 है ठीक है तो कौशन में मीडियन का मतलब box क्वीश का नमबर मीडियन का मतलब क्या होथाए dispersesi मजना मीडियन का मतलब governments बीच का नंबर बीच का नंबर क्या है देख लेते हैं चार यहां से चार यहां से तो बीच का नंबर यह बचा यह बीच का है यह आपका बीच का नंबर है मतलब आपको जो मीडियन मिला वह मीडियन के लिए कितना मिल चुका है एट मीडियन कितना मिल गया आपको एट तो य दिख रहा है वो है 9,99,99, अकेला ऐसा नम्बर है जो चार बार मेरे को दिख रहा है तो मतलब मोड आ चुका है आपका कितना, 9, मोड कितना आ गया, 9, ठीक है, अब बच्च्छता क्या है, मीन, मीन का मतलब क्या होता है सब को add करके, आपको divide कर देना है, कितनी एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ नौ डिवाइड कर देना है किससे नौ फे अगर मैं इन सभी नंबरों को एड करता हूं तो मेरे को कितना मिलेगा 72 सबको एड करके मिलेगा 72 और टोटल 9 डिजिट है तो यह कैंसिल करके कितना मिला 8 तो 8 मेरा मीन हो चुका है तो यही मेर को पैटरन फॉलो करना है मीडियन मोड और मीन तो मीडियन है एट मोड है नाइन और मीन है एट 8-9-8 मतलब option number C बिलकुल correct होना चाहिए 8-9-9 नहीं है संदिपका जी गलत answer है आपका 8-9-8 answer आएगा देखके चलो question को समझके चलो 8-9-8 आएगा आपका मीडियन आया 8 बोड आया 9 और मीन आया 8 तो 8-9-8 बिलकुल correct answer इस question के लिए आएगा बिलकुल ठाकोर साब का answer बिलकुल correct है प्रदीप का answer आदित चौरस ही है शुबम उसके बार राजेश बिलकुल correct मतलब 8-9-8 बिलकुल correct answer clear हुआ के नहीं जल्दी हुआ दिख रहा है तो सबसे जादा बार reflect होता हुआ मेरे को 9 दिख रहा है देखो चार बार उसके बाद मीन के लिए सब को जोड़ो जितनी संख्या है उससे भाग दिया तो 8-9-8 बिलकुल correct answer option number C अगला प्रशन यह रहा आपके सामने इसका डारेक्ट ट्रिक बताओंगा मदा आ जाएगा एकदम मतलब दिमाग को बस्ट करने वाली ट्रिक बताऊंगा इस कोईशन के लिए एक बार पढ़ लो और बता दो जल्दी आंसर क्या आना चाहिए मैंने सम नोट कर लिया बिलकुल नोट कर लो भईया mean mode median बहुत आता है SSC तो पागल हो गया इन सब के पीछे SSC और railway mean mode median का दीवाना है मतलब हर सेट में mean देदेगा median देदेगा mode देदेगा तीन हो चीज़े निकलवा लेता है हर सेट में तो यह दीवाना है समझ ले ना SSC और railway दीवाने मीन मोड मीडियन के तो इसको तो फीड कर लो दिमाग में हमिशा के लिए चलो question समझ लेते हैं three adjacent faces मतलब तीन जो faces होते हैं जिसमें LB, BH और HL मतलब L into B, B into H, H into L का area आपको दिया हुआ है कितना यह दिया हुआ है 18 मतलब L into B, यह दिया हुआ है B into H का मतलब 20 और यह दिया हुआ है H into L का area 40 आपसे direct पूछ रहा है volume बता दो तो volume direct कैसे निकलेगा अगर तीन adjacent faces का आपको area दिया हुआ है और आपको volume निकालना है word का कुछ नहीं करना कुछ नहीं करना कुछ नहीं करना डायरेक्ट रूट निकाल लो multiply करके मतलब 18 गुणा 20 गुणा 40 डायरेक्ट निकाल दो answer आपको direct आपके कदमों में मिलेगा चलो समझ लेते हैं 9 गुणा 210 इंटू 2 और 10 इंटू 4 इसको और तोड़ दिया और तोड़ने का मकसद क्या था और तोड़ने का मकसद यह था जिससे जल्दी से जल्दी हमारे को factor दिखने लग जाए reflect हो जाए चलो समझ लेते हैं 9 का अ 120 मतलब 120 बिल्कुल correct answer option number C बिल्कुल सही था देखिए बिल्कुल 120 सरी आंसर आ चुका है मतलब वीरेन प्रताप प्राची मिश्रा अर्जुन कनिका प्रदीप शुभम शर्मा नेहा जैसबाल यूवराज वैवाव मिशन बिल्कुल correct answer आप सभी लोगों का answer बिल्कुल 110 percent 50 प चलो अगला question यह रहा इस question का answer बताओ अगर इस question का answer आपने सही रहे दिये ना मान जाओंगा कि आपकी तैयारी का level यहां है यहां मतलब out of the screen आपकी तैयारी का level चल रहा है जल्दी बता दो एक बार question को पढ़ लो तब मानूँगा चलो time खतम हो रहा है चार तीन दो एक खतम चलो price of 10 kg sugar मतलब 10 kg sugar का जो प्राइज है वही किसका प्राइज है च्छे किलो राइज का प्राइज है तो शुगर और राइज का जो प्राइज है उसमें ratio कितना मिला 6 अपॉन 10 मतलब 3 अपॉन 5 तो शुगर 3 और राइज 5 शुगर का rate आपको मिल गया 3 unit और राइज का rate मिल गया 5 वह बोल रहा है 10 kg sugar तो मतलब 10 into 3 उसके बाद बोल रहा है 8 kg राइज तो 8 into 5 तो टोटल हो गया है 30 plus 40 equal to 70 total price कितना मिला आपको 70 total price मिला 70 लेकिन total price आपको question में given है 1050 तो 70 की value 1050 ठीक है एक की value 15 तो तीन की value 15 गोणा 3 equal to 45 मतलब 45 option बिलकुल डी बिलकुल सही answer हो जाएगा भाईया शुगर की बात कर रहा राइज की बात नहीं कर रहा शुगर शुगर चीनी चीनी यह शुगर यह तीन शुगर तीन है और पंदरा की value कितनी हो जाएगी एक कमान 15 है तो तीन कमान 15 तीन 45 आनसर भाईया 75 क्यूं आएगा समझने की कोशिश करो राइज के लिए 75 है राइज के लिए 75 है समझो को राइज 75 है लेकिन शुगर 45 आएगा अगर वो राइज पूछता अगर राइज कितने यूनिट का है पांच यूनिट एक कमान 15 तो 15 गोड़ा 55 आता कब राइ सब्सक्राइब स देखके चलो थोड़ा सदेखके चलोंगे तो बुरा ही नहीं होगी कौशन को समझ के चलो तो बहुत मजा आएगा औप कॉशन नहीं समझ में आएगा तो कॉशन यहीं पर रह जाएगा हैं ठीक है बिल्कुल else 45 बिल्कुल करेक्ट आंसर है चलो अगला कोईशन ये भी मज़ेदार कोईशन है ट्रिक से अगर समझ में आ गया तो मज़ा आ जाएगा आपको कोईशन पढ़ लिजे साइड ऑफ इसक्वेर ए सेंटीमीटर स्क्वेर की साइड ए सेंटीमीटर है आपको रेशो निकालना है ड साइड ऑफ स्क्वेर पहले स्क्वेर की बात करेंगे तो स्क्वेर लेते ही मेरे दमाग में आता है उसकी सारी साइड इक्वाल हो जाती है ये सारी साइड इक्वाल कर दी और हमेशा ध्यान अगना अगर स्क्वेर की साइड जो भी दी हुई है उसका जो डाइगोनल होता है वो होता है A root 2, diagonal क्या होता है, A root 2, diagonal हमेशा क्या होगा, A root 2, ठीक है न, अब question पूछा है, ratio of diagonal, लिख लेते हैं, A root 2, और क्या लेना है, side of square, A, इसे cancel, मतलब root 2 is to 1, आपका correct answer होगा, तो option number C, बिल्कुल correct होगा, root 2 is to 1, आपका बिल्कुल correct answer, आपका बिल्कुल correct answer, आ चुका है नहीं, यह मैंने आपके लिए लिखा हुआ है, कि भाईया, इतने लोग अगर मेरे साथ जोड़े हैं, तो आज रात को पौने 11 बजे, रात को पौने 11 बजे, अर्ध रातरी के समय हम लोग मिलेंगे, क्यों मिलेंगे, reason क्या है सर, क्यों मिलें हम लोग, इसलिए मिलोगे, क् क्योंकि आपको 11 जून 2019 का CGL का पूरा पेपर मैं सॉल्व करा रहा हूँ, मैं खुद मैट्स मेंटर आपको सॉल्व कराऊंगा, 11 जून 2019 का शिफ्ट, पहली शिफ्ट का पूरा पेपर, as it is, option समयत, question समयत, हिंदी समयत, सब कुछ कराऊंगा, 25 question, पहले भी कराया था, परसो इसने भी पेपर है, पूरे 30-40 पेपर, अकेला सॉल्व कराऊंगा, 25-25 का पूरा सेट, clear, तो मिलेंगे के नहीं, जल्दी से बता दो, हाथ एक बार थमसब दिखा दो, कि पौने 11 बजे, कितने लोग मेरे से मिलने वाले, आज, पौने 11 बजे, आज, टुडे, आज, आज, बात कर रहा हूं, 7 नवंबर को, आज ही, टुडे, हम मिलेंगे, पौने 12, पौने 11 बजे, रात में, CGL 2018 का, 11 जुन 2019 में, शिफ्ट पहली का जो पेपर हुआ, सारे पेपर, ऐसी डेली, हम लोग पौने 11 बजे मिलके, सॉल्व कर देंगे, सारे पेपर, clear, तो हम लोग ले ले करते हैं, यह वाला कोशन का अंसर जल्दी से बता दो, क्या आएगा, अच्छा, नेट खतम हो जाता है, तो नेट बचा लो, CGL के तो नेट बचा सकते हो, ना, बहिए, इंकम टेक्स इंस्पेक्टर, एक्साइज इंस्पेक्टर, मिनिस्ट्री ओफ, एक्स्टेनलर फेर्स, मिनिस्ट्री ओफ, इन में जाना है, तो कहीं नेट तो बचाना पड़ेगा, चलो, कॉशन करते हैं, कॉशन बोला है, अमेन बाई, सम एपल, 33.33% ऑफेर्स, मतलब, एक आदमी ने कुछ एपल्स खरीदे, ठीक है, कुछ एपल्स खरीदे, उसका 33.33% सोल्ड कर दी है, कितने पर 22.5% के प्रॉफिट पे, पहली चीज तो यह जो आपको रेशो लिखे हुए, उनको लिख लेते है, 33.33 का मतलब होता है, 1 by 3, 25% का मतलब होता है, 1 by 4, ठीक है ना, तो मान लेते हैं, 4 into 3, 12, तो टोटल नंबर ओफ, एपल्स में मान लेता हूं, कितने हैं, 12, टोटल कितन पर 22.5% के profit, मतलब प्लस आ जाएगा, तो यह आएगा, प्लस का 90%, कितना आएगा, प्लस का 90%, प्लस क्यों आया, क्योंकि 22.5% आपका profit है, clear, अब समझो, 25% of it, मतलब 12 का 25%, मतलब 1 by 4, तो यह 3 हुआ, तो 3 को उसने बेचा, कितने पर 25% के loss पे, तो मतलब यह हो गया, माइनस का 75%, कितना हुआ, माइनस का 75%, अब बोल रहा है, आंगे, remaining, remaining कितने बचे देखते हैं, 4 हो गया, 3 हो गया, 6,4 और 3, 7, तो remaining कितने बचे, 5, और उस 5 को 3% के loss पे बेचा तो मतलब कितना हो गया माइनस का 15% कितना हो गया माइनस का 15 अब जोड लेते हैं सबको जोड़ते हैं देखते क्या होगा 90 में से 75 गए 15 और 15 में से 15 गए 0 मतलब कुछ भी नहीं बचा और कुछ भी नहीं बचा इसका मतलब क्या हुआ नो प्रॉफिट नो लॉस ऑप्शन नमबर डी बिल्कुल करेक्ट हो चुका है नो प्रॉफिट नो लॉस क्लियर तो क्या आंसर आ जाएगा नो प्रॉफिट नो लॉस आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा क्यों क्यों कि जब आपने पूरा सॉल्व करा तो आपको आंसर क् तो आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नमबर डी मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर के लिए बन चुका है बिल्कुल भया सेशन को शेयर करते जाओ और अपने दोस्तों तक अपने दूर दरास जितने भी दोस्ते उन तक पहुंचा दो कि सर आचुकिया मज़ेदार सेशन और कोशन लेके आए अगला कोशन ही है चलो इसका अंसर जल्दी से बताओ 25 सेकंड का समय शुरू हो चुका है मज़ेदार question है यह वाला थोड़ा सो दिमाग को खोलेगा question अच्छा है लेकिन LCM निकालना है find the LCM किसका SCF of 2 by 3, 3 by 4 and LCM of 5 by 6 and 7 by 8 फिर इन दोनों का आपको further LCM निकालना है clear हुआ तो मतलब 3 बार process करनी है देखते हैं कितने लोगों का question का answer आ सकता है चलो समझते SCF of 2 by 3 and 3 by 4, 2 by 3 और 3 by 4 का SCF तो SCF के लिए आपको पता है numerator का आपको SCF निकालना पड़ेगा जब भी fraction में दिया है तो numerator का SCF तो 2 और 3 का SCF आएगा इस question के लिए 1, 2 और 3 का SCF 1 आया और 3 और 4 का अगर LCM निकालेंगे तो कितना आएगा 12 मतलब इसके लिए आपको कितना मिल चुका 1 by 12 ठीक है अब अगर LCM पूछेगा तो उपर वाले का LCM और नीचे वाले का SCF यही होता है ना उपर वाले का LCM नीचे वाले का SCF तो 5 और 7 का LCM आएगा 35 और LCM आएगा 6 और 8 का 6 और 8 में common क्या आ रहा है 6 और 8 में common 2 है तो यह आ गया इससे मिल गया यह इससे मिल गया यह अब इन द को आपको फर्दा निकालना है क्या लिए तो लिए क्या करेंगे वन और 35 का लिए लिए क्या करेंगे लिए निकालेंगे वन और 35 का अपॉन SCF निकालेंगे किसका 2 और 12 का ठीक है LCM निकालेंगे 1 और 35 का SCF निकालेंगे 2 और 12 का तो 1 और 35 का LCM तो आएगा 35 और SCF आएगा 2 और 12 का 2 मतलब 35 बटे 2 बिल्कुल correct answer आना चाहिए clear हुआ तो 35 बटे 2 का मतलब option number A बिल्कुल correct answer आपका आज आएगा बिल्कुल नेहा जैसे बाल आदेते चौरस ही है नितिन शर्मा वीरेन प्रताप खजन सिंग नेहा उसके बाद नेहा कनिका तबस्सम उसका सही आंसर बिल्कुल correct है आपका 35 by 2 is the correct answer for this question बिल्कुल 35 by 2 आ चुका है मतलब समझ में आया अगर समझ में आया तो एक बाद हम सब देखा दो कि यह सर क्लियर हो चुका है question मज़ेदार था ना पहले सका स्चेफ निकाला पूरे का तो वन बाइट वैल इसका एलसेम निकाला थर्टी वाइट फिर फर्दर इसका एलसेम निकालोगे तो उपर वालों का तो प्राइज और कंजम प्राइज कंजम्शन और एक्सपेंडीचर के लिए उपर यह कॉशन में ने डिजाइन किया हुआ है जल्दी से बता दो आंसर क्या होगा कि चलिए समय खतम कॉशन पड़ते हैं प्राइज ओफॉडिटी इंक्रीज बाइट 20 बिसंट प्राइज अग्सपेंडीचर और कंजम्शन तो पहली चीज प्राइज इनट्व कंजम्शन इक्वेल टू क्या होता है एक्सपेंडीचर प्राइज इन्ट्व consumption equal to expenditure तो price की बात करें 20% 20% का मतलब 1 by 5 और increase होने का मतलब plus 1 by 5 increase का मतलब plus 1 by 5 ठीक है expenditure 12% 12% को अगर लिखेंगे क्या लिख सकते है 12 बटे 100 तो इसको लिख सकते है 3 चौक और 25 मतलब 3 बटे 25 तो इसको लिख दिया 3 बटे 25 और क्यूंकि increase की बात कर रहा है तो प्लस 3 by 25 लिखती है ठीक है अब बोल रहा था कि 5 से कितना increase हो गया वन यूनिट तो कितना हो गया होगा 6 5 पे वन यूनिट इंक्रीज होके 6 हो गया और 25 पे 3 यूनिट इंक्रीज होके 28 हो गया ठीक है ना consumption में कितने का multiply करा जाए यहां पर यहां पर consumption में कितने का multiply करा जाए देखो तो यहां पर 5 का multiply होना चाहिए और यहां पर होना चाहिए 28 अपॉन 6 यहां पर कितने का multiply होना चाहिए 28 अपॉन 6 तभी multiply करके आपको क्या मिलेगा 28 क्लियर हुआ यस टेक्निकल पड़ जाएगा कितना आएगा तो ये तो आएगा 30 और ये as it is 28 हो जाएगा तो 30 से decrease होकर consumption कितना हो गया समझे consumption 30 से 28 हो चुका है मतलब 2 unit कम हो चुका है कितना कम हो चुका 2 unit और 2 unit कितने पर कम होगा 30 पर 2 unit 30 पर कम होगा multiply by 100 ठीक है तो ये आ जाएगा आपका 100 by 15 और इसका मतलब क्या होता है 100 by 15 का मतलब क्या है आपका अगर आप 100 by 15 को देखके चलोगे तो कितना आएगा आपका 20 upon 3 परसेंट और 20 upon 3 का मतलब option number D बिलकुल correct answer आना चाहिए दा मतलब 6 2 by 3 बिलकुल correct answer है जितने लोगों का answer 6 2 by 3 है वो बिलकुल correct है clear हुआ ये relation दियान रखना price into consumption equal to expenditure 1 by 5 ता 5 से 6 हुआ expenditure 3 by 25 ता 25 से 28 हुआ clear ये method sir class में सिखाया था आपने बिलकुल देखिए अश्विन सोनी जी ने class ली हुई है उनको पता है कि ये method में सिखा चुका हूं पहले clear तो 30 से 28 मतलब यूनिट काम होगा कितने पर 20 30 पर मतलब 1 by 15 और 1 by 15 की फ्रेक्शनल वेली होती है 6 2 by 3 अगला question चलो इस question का answer बताओ yes technical team मेरे को दिखा दीजे चलो इस question का answer जल्दी से बता दो answer क्या आना चाहिए इस question का अंसर बताओ कि अचलो समय खतम question बढ़ते हैं 2 of 3 of का मतलब क्या होगा multiply पहले off लिखा है तो पहले off solve होगा 2 multiply by 3 divide लिखा है तो divide कर देते हैं 3 multiply by 2 3 से 3 cancel तो 2 multiply by 2 कितना हो गया 4 मतलब यह पूरा जो section था इसको solve करके कितना मिला हमको 4 चलो ठीक है अब इस पर आ जाते है 4 3 the 12 यहां पर इसको solve करते है 4 3 the 12 minus 5 2 the 10 और 3 13 तो यह 13 हो गया और 12 minus 3 minus 1 12 minus 13 minus 1 अब 4 यहां से आये था यहां से minus 1 है तो 4 minus 1 कितना आना चाहिए था 3 मतलब option number a बिल्कुल correct है 3 बिल्कुल correct answer आ चुका है option number a बिल्कुल correct है चलो अगला question इस question का answer जल्दी से बता दो कि इस question का answer आपका कितना आना चाहिए और इसके लिए 25 सेकंड का समय आपका शुरूरू हो चुका है अब बिल्कुल सही answer है बचे option number a बिल्कुल सही था आपका answer सही है उस question का answer 3 आ चुका है 3 को छोड़ दो अब इस question पर focus करो यहां पर पूछ रहा है what is the sum of median and mode मतलब मेडियन और mode का आपको total sum बता नाएं कि sum कितना आना चाहिए ठीक है पहले mode कर लेते mode क्योंकि easy होता है mode का मतलब बहुलक है तो mode आपका थोड़ा सा heady होता है mode क्या होता है जिसको सबसे बार आप करने के बाद करने के बाद आपको बीच वाला जो नंबर मिलेगा वो हमेशा क्या होगा मोड मीडियन होगा अब देखो पहले नंबर ओफ टम्स काउंट कर लेते हैं एक दो तीन चार पांच चल्दी से नाइंध वाला अरेंज कर लेते हैं वन कितने बार आ रहा है तीन बार तो एक दो तीन नाइंध नंबर ओगा वोगा वह आपका मीडियन हो जाएगा क्यों क्योंकि आठ और आठ के पेयर यहां बन जाएंगे बीच में सिर्म नौवा नंबर लाई कर रहा होगा तो अब 3 को चेक करते हैं 3 1 2 2 बार आ रहा है यह आ गया 3 ठीक है कितने नमबर हो गए 1 2 3 4 5 6 ठीक है तो देखो 1 2 3 4 पांच 6 7 8 9 यह 9th नमबर आ चुका है 9th नमबर आ चुका है 9th नमबर आपका क्या है 9th नमबर 5 है तो 5 आपका मोड मीडियन हो जाएगा तो 5 प्लस 6 टोटल कितना हो गया 11 मतलब option नमबर डी बिलकुल correct answer हो चुका है clear हुआ के नहीं जल्दी बताओ 11 आपका बिलकुल correct answer 11 option यह रहा चलो इस question का answer जल्दी से बता दो आप चलो कॉशन पढ़ लेते हैं आप train मूव सेट आइ स्पीड ओफ 80 किलो मेटर पार आर्व अप्लेट फॉर्म मिन 0.75 मिनिट तो समझना अगर कोई train प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रहे हैं तो ट्रेन और प्लेटफॉर्म दोनों की लेंद्स लेनी पड़ेगी तो ट्रेन और प्लेटफॉर्म दोनों की लेंद्स किती होगी स्पीड भाबाई स्पीड आपकी किती है एट टी और टाइंग कितना है 0.75 अब समझना यहां पर 0.75 मिनिट को सेकंड में कनवर्ट करेंगे multiply by 60 और किलो मीटर पर आर को अगर मीटर पर सेकंड में complete करेंगे तो 5 by 18 से multiply तो कितना आएगा 5 by 18 से multiply डायरेक्ट निकाल लेते हैं अपन में 100 करा तो यह 0 से 0 यह 0 से 0 आपका cancel हो चुका है अब यहाँ पर आपको direct question का answer निकालना है देखो 6 से यह 3 कटा 3 से 25 तो 25 एड़जा 205 जा 1000 मतलब आपका answer आना चाहिए कितना 1000 लेकिन 1000 नहीं होगा क्यों क्यों क्योंकि question बढ़ो length of train और platform दोनों की same है train और platform दोनों की length same है तो यह 1000 दो पार्ट में तूटेगा पहले 500 और फिर 500 मतलब train की length भी 500 प्लेटफॉर्म की length भी 500 मतलब option number D बिल्कुल correct answer आपका होना चाहिए तो option number D बिल्कुल correct हो जाएगा इस question का answer आजाएगा option number D बिल्कुल अगर clear हो गया तो चलिए अगर clear है तो यह वाला question आपका homework में रहेगा इस question को homework में करिएगा और comment section में इसका reply करिएगा एक रार question को screenshot ले ले लेने और homework में करने के बाद इसका reply करना ठीक है यह उन लोगों के लोगों के नाम दिये हुए मैंने जो लोग correct answer देके रखे हूए थे ठीक है तो इनमें अपना नाम देख लेना यह भी बिल्कुल correct answer जितने लोगों ने दिये हुए थे तो 4 और 64 बिलकुल correct answer था जो आपको question ये वाला दिया हुआ था ठीक है ना तो कैसे आया था answer mean proportion आपको 16 निकालना था तो अगर आप option से देखते तो इसका answer नहीं आता ठीक है और इसका भी answer नहीं मिलता इसका भी नहीं मिलता अकेले इसका म answer option number B था वो लोग बिलकुल सही थे clear ये वाला question भी आपका homework में comment section में इसका मेरे को reply चाहिए homework का question का reply आपको comment section में करके चलना है ठीक है 600 प्लस question के साथ आपके जीए गुरू अभी पदार रहे हैं तो कहीं भी जाने की ज़रूत नहीं है जितने लोग मेरे साथ जुड़े हुए उससे चार गुना लोग जीए गुरू के साथ जुड़िए कल साड़े 6 बजे आपका one word substitution की क्लास होगी सुबा मॉर्निंग में साड़े 6 बजे ठीक है और अगर सेशन मदा आया लाइक करिए शेयर करिए और कमेंट करिए जो लोग नए लोग है वो लोग सब्सक्राइब करना मत बूलिए तब तक के लिए थैंक यू एवनाइज देन बेस्ट ओफ लाग